आपके बस Redmi Note 13 है, 13 Pro है, प्लस है, कोई भी फोन है, तो यहाँ पे आप transition effect change कैसे कर सकते हैं अपने फोन में, transition effect क्या होता है, कि जैसे कि आप ऐसे करके slide कर रहे होते हैं, एक page से दूसरे page पे, इसको sliding effect और transition effect बोलते हैं, तो आपको screen पे touch करके रखना है, खाली screen पे, setting के option पे click क effect है, इस पे click कर लेंगे, अब यह crossfade है, यह वाला tumble वाला है, page वाला है, तो यहाँ पे effect देखेंगे, card है, rotate है, cube है, तो यहाँ पे, मैं cube वाला लगा के done पे click कर लेते हूं, तो देख सकते हैं, अब मैं यहाँ पे slide कर रहे हूं, तो एक अलगी effect आपको देखने को मिलता ह है, है ना, तो ऐसे करके आप यहाँ पे change कर लेंगे, देख सकते हैं, यह हो गया, यह हो गया, मिलते है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार,